नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. तुला राशि नवरात्रि की रात चुपके से कर लिए गुप्त उपाय, रातों रात चमक जाएगी किस्मत। दोस्तों, नवरात्रि में शनिवार और सोमवार के दिन का विशेष महत्व है और इस नवरा इस बार की नवरात्रि बहुत खास है क्योंकि शनिवार के दिन ही पहली पूजा है, नवरात्रि का आरंभ हो रहा है। तो आपको जो भी उपाय करना है शनिवार सोमवार के दिन कीजिए। जैसे इस बार तीन दिन आपको मिलेंगे उपाय करने के लिए, सोमवार, शनिवार, फिर अष्टमी तिथि है शनिवार को, यानी तीन तीन दिन है। आपको जो भी मौका जब भी मिले आप जरूर उपाय कर लीजिएगा। हम आपको दो उपाय बतलाएंगे, एक तो धन आने का, दूसरा कर्ज से मुक्ति पाने के लिए आप अपनी राशि के अनुसार कैसे माँ को प्रसन्न करें। तो चलिए सबसे पहले तो हम कर्ज उतरने के लिए आपको एक उपाय बतलाते हैं। आप जरूर कीजिएगा उपाय, इससे आपका कर्ज बहुत आसानी से उतर जाएंगे। अगर तमाम कोशिश के बाद भी आपका कर्ज नहीं कम हो रहा है, बार-बार कर्ज पे कर्ज बढ़ता ही चला जा रहा है, तो नवरात्रि में जितने भी दिन हैं हर दिन आप चींटियों के, जहाँ भी आपको दिखता है चींटी का बाम्बी जिसे बोलते हैं, घर, बिल, वहाँ पे आटे में थोड़ा सा शक्कर मिलाकर या फिर जिसे हम आटे की पंजीरी कहते हैं वहाँ पे रख दें आसपास। ऐसा करने से आप वैसे कभी भी कर सकते हैं, पर नवरात्रि में इसके ज़्यादा फल मिलेंगे आपको। और ऐसा करने से आप देखिएगा धीरे धीरे आपको कर्ज जो है आपके वो ख़त्म होने लगेंगे। वैसे तो हम कर्ज मुक्ति के लिए बहुत सारे उपाय बतलाते हैं, लेकिन अभी आप, आपको अब हम एक इस उपाय को आप कीजिए, आपको बहुत लाभ होंगे। अब हम बतलाते हैं आपका धन में आप कैसे वृद्धि करें, कैसे माँ को मनाएं। तो देवी माँ को आप प्रतिदिन मीठे पान बना के उसमें गुलाब की पंखुड़ियाँ डालकर भेंट करें। इससे धन संपदा की आकस्मिक रूप से वृद्धि होती है। मीठा पान मतलब होता है उसमें सुपारी, चूना नहीं होगा, बाकी जैसे गुलकंद वगैरह है वो सब चीज़ें रहेंगी, याद रखिएगा। वैसे पान वाले को बोलने से कि देवी माँ को अर्पित करना है, वो आपको बना के दे देगा, उन्हें पता होता है। तो ऐसा करने से आप देखिएगा कुछ ही दिनों में धन का आगमन आपके पास होने लगेगा और धन की तमाम परेशानियां दूर हो जाएगी। अगर आपको किसी प्रकार का मन में भय रहता है, आपके शत्रु हैं जो परेशान किए हुए हैं, कोर्ट कचहरी मुकदमों में बेवजह के फंसे हुए हैं, तो आप नवरात्रि की सप्तमी तिथि की रात में माँ कालरात्रि की कालरात्रि की पूजन करें और दुर्गा सप्तशती के बारहवें अध्याय का पाठ करें। इससे शत्रु बाधा समाप्त होती है। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारियाँ, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।